नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technicalmonu यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको whatsapp की वो सारी tricks बताने वाला हूं जो दोस्तों अभी अभी आई है, यानी इस साल जो भी whatsapp की tricks आई हैं वो सारी मैं आपको बताने वाला हूं। नए नए अपडेट्स, नए फीचर्स कौन कौन से आए हैं वो सब कुछ आपको इस video में पता चल जाएगा दोस्तों। इसके अलावा और जो भी अपडेट्स हैं वो सब कुछ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप अपना नाम लिख दीजिएगा। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां भी आप हमें फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है और यहाँ पर ऊपर आपको सर्च करना है दोस्तों एम एस जादौन तेरह, ये आप देख सकते हैं, ये आपको सर्च करना है। मनमोहन सिंह नाम से आईडी मिल जाएगी, जाकर के फॉलो पे क्लिक करके फॉलो कर लीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करके इन सबको ऑन कर दीजिएगा। इससे दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप नई नई tricks सबसे पहले सीख पाएंगे। यहाँ पे रील वाले टैब में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी tricks देखने को मिलेगी दोस्तों, और जो भी एक मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर आपको डिटेल्स में यहाँ पे समझा दिया जाता है, तो जाकर के फॉलो कर लीजिएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि आप किस तरीके से whatsapp के जितने भी नए नए अपडेट्स आए हैं उनके बारे में जान सकते हैं या उनको आप इनेबल कर सकते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले whatsapp ऐप पर जाएंगे, लेकिन इससे भी पहले आप एक काम कर लीजिएगा, आप प्ले स्टोर पे जाइएगा और यहाँ पे जाने के बाद आपको सर्च करना है whatsapp, whatsapp सर्च कीजिएगा और दोस्तों whatsapp ऐप को आप अपडेट कर लीजिएगा। ठीक है, अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे whatsapp ऐप में जाना है। अब आप बोलेंगे कि मैंने तो अपडेट किया ही नहीं, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही अपडेट किया था, लेकिन वापस से अपडेट आ चुका है दोस्तों, इस वजह से तो आप अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे, अब मैं एक एक tricks आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ, एक एक फीचर आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिख रहा है थ्री डॉट्स का, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे प्राइवेसी पे जाते हैं दोस्तों, तो प्राइवेसी पे लास्ट सीन एंड ऑनलाइन वाला ये जो फीचर है ये सबको पता होता है कि हम अपना ऑनलाइन स्टेटस हाइड कर सकते हैं, लास्ट सीन हम अपना हाइड कर सकते हैं, और प्रोफाइल फोटो भी आप यहाँ पे हाइड कर सकते हैं खुद की, या जिसको भी आप शो करना चाहते हैं उसको भी यहाँ पे शो कर सकते हैं उसके नंबर सेलेक्ट करके। अबाउट भी आप हाइड कर सकते हैं यहाँ पे। और रीड रिसिप्ट वाला ये जो फीचर है दोस्तों, इसको यदि आप यहाँ पे ऑफ कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे जब भी आप स्टेटस लगाएंगे दोस्तों, तो उस स्टेटस में किन किन लोगों ने आपका स्टेटस देखा वो आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन आप भी किसी का स्टेटस देखेंगे तो दोस्तों दूसरे व्यक्ति को भी पता नहीं चलेगा कि आपने उसका स्टेटस देख लिया है, और मैसेज का भी पता नहीं चलता। आपको डबल टिक तो मिल जाएगा लेकिन वहां पे ब्लू कलर का टिक नहीं मिलेगा, यानी कि आपने किसी को मैसेज किया और सामने वाले ने पढ़ भी लिया होगा तो भी आपको पता नहीं चलेगा कि उसने पढ़ लिया है। इसी तरीके से आपके ऊपर भी अप्लाई होता है। आपको कोई मैसेज करेगा तो आप पढ़ लेंगे तो जिसने मैसेज किया उसको पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज पढ़ लिया है। तो ये तो पुराने फीचर है दोस्तों, ये वाले तो बहुत पुराने हैं। ग्रुप्स वाला फीचर है, ये भी पुराना है। इसमें आप क्या करते हैं कि कोई भी व्यक्ति आपको ऐड कर देता था पहले, लेकिन अब यहाँ पे ग्रुप्स वाले फीचर में यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन आपको ऐड कर सकता है। ठीक है, तो लाइव लोकेशन का है तो आप यहाँ पे लाइव लोकेशन पे क्लिक करके आप लोकेशन सेंड कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा ब्लॉकिंग का ऐप लॉक यहाँ पे डिसेबल कर रखा है मैंने। आप यहाँ से whatsapp का जो ऐप लॉक है उसी से आप अपने whatsapp को लॉक कर सकते हैं। चैट लॉक भी कर सकते हैं, यहाँ पे चैट लॉक पे क्लिक करके आप अपनी चैट को लॉक कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो नया फीचर है दोस्तों वो है एडवांस्ड का। इस पे आपको क्लिक करना है और protect IP address in calls, ये थोड़ा पुराना है लेकिन ज़्यादा पुराना भी नहीं है, तो आप इसको ऑन कर देंगे तो दोस्तों कोई भी व्यक्ति आपको whatsapp पर कॉल करेगा तो दोस्तों वो आपका आईपी एड्रेस ट्रेस नहीं कर पाएगा। और दोस्तों आईपी एड्रेस ट्रेस नहीं कर पाएगा तो आपके फ़ोन की सिक्योरिटी बढ़ जाती है दोस्तों इस वाले फीचर से। यहाँ पे आपको डिसेबल लिंक प्रीव्यूज का ऑप्शन भी दिख रहा है, तो यहाँ पे ये पढ़ सकते हैं आप, to help protect your IP address from being inferred by third party websites, यानी कि कोई भी वेबसाइट आपको सेंड करता है तो दोस्तों आप उस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके आईपी एड्रेस क्या होता था पहले चले जाते थे, लेकिन आप इसको ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपके आईपी एड्रेस नहीं पता कर सकता कोई भी व्यक्ति लिंक शेयर करके। तो ये बहुत अच्छे फीचर है ये दोनों, इनसे आपके फ़ोन का आईपी एड्रेस किस कोई भी ट्रेस नहीं कर सकता, तो आप इनको ऑन कर सकते हैं। ये नए फीचर हैं दोस्तों। ठीक है, अब हम बैक में आ जाएंगे। बैक में आने के बाद में अब बैक में आएंगे, नीचे आप देखेंगे यहाँ पे एवेटर वाला ये जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करके यहाँ पे अपना खुद का एवेटर बना सकते हैं। बाकी यहाँ पे एक नया फीचर आया फेवरेट्स का। ठीक है दोस्तों, आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके जितने भी फेवरेट पर्सन है जिनसे आप या मान लो ज़्यादा चैटिंग करते हैं या जिनसे ज़्यादा बातें करते हैं, ज़्यादा वीडियो कॉलिंग करते हैं, तो दोस्तों आप उनको यहाँ पे एक जगह कलेक्ट कर सकते हैं उनका नाम। जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ऐड फेवरेट पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे जितने भी नंबर हैं दोस्तों उन नंबर्स को मैं यहाँ पे एक जगह सेलेक्ट कर सकता हूँ। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे ये नंबर मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, इसके अलावा मैंने ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, चार नंबर मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए फेवरेट्स में। ठीक है, तो अब मैं क्या करूँगा, बैक में आऊँगा। बैक में आने के बाद में दोस्तों अब आपके जो भी नंबर हैं वो जिनको आपने सेलेक्ट किया था, यानी अब आपने उन नंबर को ही सेलेक्ट किया होगा जिनसे आप ज़्यादा बातें करते हैं, तो दोस्तों वो आपको यहाँ पे फेवरेट्स में दिख जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे व्यू ऑल पे इस पे क्लिक करेंगे तो फेवरेट्स में आपको वो दिख जाते हैं। तो यहाँ पे अभी इसलिए नहीं दिख रहे हैं क्योंकि मैंने अभी उनसे कोई चैटिंग ही नहीं की है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे उनका कोई नाम नहीं है, क्योंकि मैंने अभी कोई मैसेज ही नहीं किया है, इस वजह से उनका यहाँ पे नाम नहीं दिख रहा है। जब आप एक दो बार मैसेज कर लेंगे तो उनका नाम यहाँ पे दिखाई देगा। ठीक है, तो ये नया फीचर था दोस्तों फेवरेट वाला। इसके अलावा अब थ्री डॉट्स पे वापस जाएंगे, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे फेवरेट्स का हो गया, चैट्स वाला फीचर मैं आपको दिखा देता हूँ। चैट्स पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे ये नए फीचर नहीं है दोस्तों, ये बहुत पुराने फीचर है, एंट्री सेंड मीडिया विजिबिलिटी। यहाँ पे यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जो एंटर का बटन होता है ना, वो प्रेस करते ही आपका मैसेज सेंड हो जाता था, चाहे आपने पूरा मैसेज लिखा हो या ना लिखा हो। मीडिया विजिबिलिटी का मतलब ये है कि दोस्तों जब भी कोई व्यक्ति आपको फोटो या वीडियो सेंड करता है तो दोस्तों यदि आप इसको ऑन रखते हैं तो वो फोटो वीडियो गैलरी में दिखाई देगी, और यदि आप इसको ऑफ कर देंगे तो दोस्तों वो फोटो वीडियो दिखाई नहीं देगी गैलरी के अंदर, वो सिर्फ आप whatsapp पर ही देख सकते हैं। तो ये मीडिया विजिबिलिटी का ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ पे कीप चैट्स आर्काइव, अपनी जो चैट है उनको आप आर्काइव कर सकते हैं दोस्तों। चैट बैकअप, यहाँ पे चैट बैकअप पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी जो चैट है उन चैट का बैकअप ले सकते हैं, जिससे आपका फ़ोन ख़राब हो जाए, चोरी हो जाए तो दोस्तों आप नए फ़ोन में सारी अपनी जो चैट है उनको आप वापस से रिकवर कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे गूगल अकाउंट सेलेक्ट करना है और यहाँ पे फ्रिक्वेंसी पे क्लिक करके यहाँ पे आप only when I tap backup या फिर डेली पे क्लिक कर दीजिएगा। डेली पे क्लिक कर देना है आपको, इससे आपकी चैट बैकअप होती रहेगी। यदि आप वीडियो भी बैकअप करना चाहते हैं whatsapp की तो वो आप यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिएगा और यहाँ पे बैकअप यूजिंग सेलुलर इसको भी ऑन कर सकते हैं। इससे आपका इंटरनेट डेटा खर्च होगा बैकअप होने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो मैं अभी इनको बंद कर देता हूँ और यहाँ पे आपको गूगल अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि गूगल अकाउंट में ही आपकी चैट बैकअप होगी दोस्तों। तो ये है दोस्तों तरीका यहाँ पे चैट को आप बैकअप लेने का। ट्रांसफ़र चैट, आप अपनी चैट को किसी दूसरे मोबाइल में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस आपको transfer chat history to Android phone इस पर क्लिक करना होता है। यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप कर सकते हैं। तो आप किसी भी मोबाइल में आप अपनी चैट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चैट हिस्ट्री आपको यहाँ पे दिख जाती है, तो यहाँ पे आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, किसी को सेंड कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं, आर्काइव कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं आपकी जो भी चैट हिस्ट्री है वो। ठीक है दोस्तों, तो ये नए फीचर नहीं है, ये बहुत पुराने फीचर है, लेकिन मैंने आपको बता दिया। अब मैं बैक में आता हूँ। बैक में आने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पे नोटिफिकेशंस का ये सबको पता होता है लगभग, और इनके बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, तो इसको आप ऑन कर दीजिएगा, जिससे आपको वही नोटिफिकेशन मिलेंगे जो वैल्यूएबल होते हैं, हाई प्रायोरिटी के होते हैं। स्टोरेज एंड डेटा पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों मीडिया अपलोड क्वालिटी, ये नया फीचर है दोस्तों, ये थोड़ा ज़्यादा पुराना नहीं है, नया ही फीचर है, अभी इसको सात आठ महीने ऐसे ही हुए होंगे। तो मीडिया अपलोड क्वालिटी पे क्लिक करना, यहाँ पे आप स्टैंडर्ड क्वालिटी की जगह एच डी क्वालिटी और सेव पे क्लिक कर देना। अब इससे जब भी आप किसी को फोटो सेंड करेंगे तो दोस्तों वो एच डी क्वालिटी में सेंड होगी, ना कि उसकी क्वालिटी खराब होगी। कभी भी कोई भी चाहे वीडियो सेंड करो चाहे फोटो सेंड करो, आप एच डी क्वालिटी में ही सेंड कर पाएंगे। तो ये मीडिया अपलोड क्वालिटी का ऑप्शन मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पे मीडिया ऑटो डाउनलोडेड, ये सबको पता होता है दोस्तों, तो इनके बारे में मैं नहीं बताऊंगा। अब बैक में आ जाएंगे। अब बैक में आने के बाद में अब दोस्तों अब जो नया फीचर आया है अभी, वो नया फीचर है WhatsApp आस्क मेटा एआई, ये फीचर है दोस्तों। अब आप कह रहे होंगे कि यार हमको तो ये मिला ही नहीं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कैसे मिलेगा। आप सबसे पहले क्या करना, आप अपना प्ले स्टोर है इस पर लॉन्ग प्रेस करना, ऐप इन्फो पे क्लिक करना और यहाँ पर आप स्टोरेज पे क्लिक करना और इन सबको क्लियर स्टोरेज कर देना। ठीक है दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे नहीं करके दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको प्रोसेसिंग बता देता हूँ। यहाँ पे ये कर दिया। अब जैसे ही आप ये काम कर लेंगे तो प्ले स्टोर पे जाइएगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल दिखेगी। तो दोस्तों आपको अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना, यहाँ पे गूगल अकाउंट इस पे क्लिक करना और यहाँ से आप ऐड अनदर अकाउंट, यानी आपका जो गूगल अकाउंट ऑलरेडी है उसके अलावा आपको कोई दूसरा अकाउंट भी यहाँ पे ऐड करना है और दूसरे अकाउंट से आप लॉगिन कीजिएगा। फिर आप whatsapp ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। उसके बाद में देखना दोस्तों आपको WhatsApp आस्क मेटा एआई वाला फीचर मिल जाएगा। तो ये काम आपको करना है। अब दोस्तों whatsapp पर जाएंगे, यहाँ पे WhatsApp आस्क मेटा एआई ये है क्या चीज़, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आस्क मेटा एआई एनीथिंग, ठीक है, इस पे आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप कोई भी मैसेज, आपके मन में कोई सवाल चल रहा हो या आपको कुछ भी पूछना हो या कोई काम करवाना हो तो आप यहाँ पे मेटा एआई से पूछ सकते हैं। जैसे कि आपको कोई डिश बनानी है, जैसे कि आलू के पराठे बनाने हैं, तो वो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए आलू के पराठे कैसे बनाएं। तो दोस्तों उसका आपको पूरी रेसिपी आपको मिल जाएगी कि किस तरीके से आप आलू के पराठे बना सकते हैं, या आपको फ्यूचर के लिए सेविंग करनी है तो आप वो भी यहाँ पे पूछ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जो भी आपके मन में सवाल है एक्स वाई जेड, वो आप यहाँ पे टाइप करके पूछ लीजिएगा, आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, तुरंत मिलेगा दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे आप ये काम कर सकते हैं। ये आस्क मेटा एआई वाला फीचर मैंने आपको बता दिया है। आपको एक और चीज़ बता देता हूँ जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है और वो अभी आई है, दो दिन हुए, एक दो दिन हुए उसको आए हुए। यहाँ पे अपडेट्स पे क्लिक करना। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, आपने जो भी चैनल यहाँ पे फॉलो कर रखा है तो वो सब यहाँ पे दिखाई देंगे। ठीक है, अब इनमें से कोई चैनल ऐसा है जो या तो आपका है या उसको आप ज़्यादा फॉलो करते हैं। जैसे कि यहाँ पे बता देता हूँ, ये तो मेरा चैनल है एम एस जादव नाम से, ठीक है, लेकिन मान लो कि मैं ये वाला चैनल बहुत ज़्यादा फॉलो करता हूँ, C N B C T V eighteen, इसको ज़्यादा फॉलो करता हूँ और इसको सबसे ज़्यादा देखता हूँ। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, तो आप ध्यान से देखिएगा। तो मैं क्या करूँगा कि इस पर लॉन्ग प्रेस करूँगा और इसको यहाँ पे ये पेंसिल का आइकन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये सबसे ऊपर दिखाई देगा दोस्तों। यानी कि आप कोई सा भी चैनल पिन कर सकते हैं और पिन करेंगे तो दोस्तों वो सबसे ऊपर दिखाई देगा। तो ये नया फीचर है, ये अभी कल ही आया है दोस्तों, latest feature है ये।
तो आप इसको यहाँ पे इस तरीके से पिन कर सकते हो और यदि आपको अनपिन करना है तो आप इस पर लॉन्ग प्रेस कीजिएगा और यहाँ पे इस पे वापस इस पे क्लिक कर दीजिएगा, ये अनपिन हो जाएगा। तो ये नए फीचर थे दोस्तों जो मैंने आपको बता दिए हैं। I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप यहाँ पे जो whatsapp के नए फीचर है उनको अप्लाई कर सकते हैं। I hope मैंने अच्छे से समझाया होगा और आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और video को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चाहे आप फेसबुक पर देख रहे हैं चाहे आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं, और फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली नई video में नए कंटेंट के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।